Hello dear students, Pankaj education point में आपका स्वागत है। आज मैं class twelfth English short stories की second story An Astrologer's Day को पढ़ाने जा रहा हूँ। इस स्टोरी के writer mister R K Narayan हैं। तो सबसे पहले हम राइटर के बारे में जान लेते हैं। The present story is written by Mister R K Narayan, whose full name is Rasipuram Krishnaswamy Iyer Narayan Swami. ये जो प्रस्तुत कहानी है ये मिस्टर आर के नारायण के द्वारा लिखी गई है, जिनका पूरा नाम राशीपुरम कृष्णस्वामी अय्यर नारायण स्वामी है। He is a famous story writer like Mulk Raj Anand and Raja Rao. वह मुल्कराज आनंद और राजा राव के जैसे ही बहुत ही प्रसिद्ध कहानीकार हैं। His story are read with care not only in India but also abroad. इनकी जो कहानियाँ हैं वो केवल भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों में बहुत ही आनंद के साथ पढ़ी जाती है। तो आज की ये जो कहानी है An Astrologer's Day, जिसका हिंदी में अर्थ होगा एक ज्योतिषी का दिन, तो एक ऐसे गांव के व्यक्ति की कहानी है जिसकी संगत बहुत ही बुरी है। वह शराब पीता है, जुआ खेलता है। एक दिन उसने क्या किया कि अपने मित्र के साथ शराब पी, जुआ खेला और उसके अपने मित्र के साथ लड़ाई हो गई। अब वो इतना क्रोधित हो गया कि उसने अपने मित्र को चाकू मार दिया और उसको कुएं में फेंक दिया। अब जब उसने अपने मित्र को चाकू मार करके कुएं में फेंक दिया तो सो-, उसने सोचा कि अब तो मैं पकड़ा जाऊंगा, अब तो मुझे सज़ा होगी। तो इसलिए वो बिना बताए हुए गांव से चुपचाप गांव छोड़ करके चला गया। बहुत दूर निकल गया, बहुत दूर निकल गया, लगभग 200 मील आगे निकल गया। तब उसे एक गांव मिला और वो उस गांव में ही रुक गया। अब उसके सामने सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि वो कार्य क्या करे, पैसा कैसे कमाए। तो क्या उसने एक ज्योतिषी का वेश बनाया, मतलब अपना वेश बदल लिया और एक ज्योतिषी बन गया। और इस तरह से वो लोगों की रेखाएं देख करके इधर उधर की बातें बता करके अपना जीवन यापन करने लगा। वहीं पर वह सेटल हो गया, उसने शादी कर ली। लेकिन एक दिन उसकी मुलाकात उसी व्यक्ति से होती है जिसको कि उसने चाकू मारा था। अब क्या है, कैसे वो छुटकारा पाता है उस व्यक्ति से, क्या वह व्यक्ति उसको पहचान पाता है, क्या वह व्यक्ति उससे बदला लेता है, यह सब जानने के लिए आइए हम कहानी को पढ़ते हैं। Punctually at midday he opened his bag and spread out his professional equipment, which consisted of a dozen cowrie shells, a square of cloth with obscure mystic charts on it, a notebook and a bundle of palm writing. अब देखिए यहाँ पर क्या है, punctually at midday. Punctually मतलब होता है रोज की तरह, मिड डे दोपहर को, तो रोज की तरह दोपहर को ही ओपनड his bag, उसने अपना बैग खोला, थैला खोला, And spread out his professional equipment. Professional मतलब होता है व्यवसाय से संबंधित, इक्विपमेंट मतलब सामग्री। तो अपने व्यवसाय से संबंधित जो उसके पास सामान था उसको वहाँ पर फैला करके रख दिया। Which consisted of a dozen cowrie shells, जिसमें एक दर्जन कौड़ियाँ थीं। A square of cloth which obscure mystic charts on it, एक चौकोर कपड़ा था जिसमें कुछ अनजान से रहस्यमयी आकृतियां बनी हुई थी। अ नोटबुक, एक नोटबुक थी। And a bundle of palmyra writing, palmyra मतलब ज्योतिषी की भाषा से लिखा हुआ एक कागजों का बंडल था। His forehead was resplendent with sacred ash and vermilion. यहाँ पर फॉरहेड मतलब माथा, रेस्प्लेंडेड मतलब दमकना चमकना, सेक्रेड मतलब पवित्र, ऐश मतलब भस्म और वर्मिलियन मतलब होता है रोली। तो उसका जो माथा था वह पवित्र भस्म और रोली से दमकता था। And his sparkled and his sparkled with a sharp abnormal gleam which was really an outcome of a continual searching look for customers. यहाँ पर विद्यार्थी ध्यान देंगे, his eyes होगा, his eyes, his eyes sparked with a sharp abnormal gleam. उसकी जो आंखें थी एक बहुत ही तेज असाधारण ज्योति की तरह चमकती थी, चमकती थी। Which was really an outcome of a continual searching look for customers, जो लगातार ग्राहक, ग्राहकों की खोज में ऐसी बन गई थी। But which his simple clients took to be a prophetic light. यहाँ पर प्रोफेटिक मतलब दिव्य कह सकते हैं, लाइट मतलब ज्योति। लेकिन उसके जो सीधे साधे क्लाइंट थे, क्लाइंट मतलब जो कस्टमर थे, ग्राहक थे, वह इसको एक दिव्य प्रकाश समझते थे। एंड फेल्ट कंफर्टेड, और बहुत ही सुख का अनुभव करते थे। The power of his eyes was considerably enhanced by their position, placed as they were between the painted forehead and the dark whiskers which streamed down his cheeks. अब यहाँ पर देखिए, the power of his eyes, उसकी आंखों का जो तेज था, was considerably enhanced by their position, वह उनकी आंखों की स्थिति के कारण हो गया था, क्योंकि उसकी जो आंखें थी क्या है, placed as they were between the painted forehead, painted forehead मतलब पुता हुआ माथा, and the dark whiskers, dark मतलब काली घनी कह सकते हैं, विस्कर मतलब मूछे, गुल मुच्छे कह सकते हैं, which steamed down his cheeks, जो उसके गालों तक लटकी हुई थी। मतलब उसकी आंखों का जो तेज था उसकी स्थिति के कारण था, क्योंकि उसकी जो ये आंखें थी वो पुते हुए माथे और गुल मुच्छें जो उसकी गालों तक लटक रही थी उनके बीच में ये आंखें स्थित थी, इस कारण वो बहुत ही उनमें तेज दिखाई देता था।
Even a half wit's eyes would spark in such a setting. Half wit मतलब मूर्ख कह सकते हैं। यहाँ तक कि एक मूर्ख की आंखें भी इस तरह की सेटिंग से, इस तरह की स्थिति से वो चमकती, उनमें भी तेज दिखाई देता। To crown the effect he wound a saffron coloured turban around his head. Crown मतलब बढ़ाने के लिए, इफेक्ट मतलब प्रभाव, सैफरन मतलब केसरिया, भगवा कह सकते हैं, और टर्बन मतलब साफा या फिर पगड़ी कह सकते हैं। मतलब अपने इस इफेक्ट को बढ़ाने के लिए, अपने प्रभाव को बढ़ाने के लिए उसने अपने सिर में, सिर पर एक भगवा कलर की पगड़ी बांधे हुए था, मतलब भगवा कलर का साफा बांधे हुआ था। This colour scheme never failed. तो ये जो कलर योजना है, ये जो रंग योजना है, कभी भी असफल नहीं होती है। मतलब एक ज्योतिषी के लिए ये कलर योजना कभी भी असफल नहीं होती। People were attracted to him as bees are attracted to cosmos of dahlia stalk. मतलब लोग उसकी तरफ ऐसे आकर्षित होते थे जैसे कि जो मधुमक्खियां डहलिया की डंठल की तरफ आकर्षित होती हैं। He sat under the boughs of a spreading tamarind tree. मतलब वह एक बहुत फैले हुए, बहुत बड़े इमली की शाखाओं के नीचे बैठता था। Which flanked a path running through the town hall park. जो टाउन हॉल पार्क को जाने वाली जो सड़क थी, टाउन हॉल पार्क को जाने वाला जो रास्ता था, उसको घेरे हुए थी। मतलब ये इमली की जो शाखाएं थी उस रास्ते को घेरे हुए थी, उनकी शाखाओं के नीचे ये बैठता था। It was a remarkable place in many ways. यह जो स्थान था वो कई तरीकों से बहुत ही बढ़िया स्थान था। A surging crowd was always moving up and down this narrow road morning till night. मतलब एक उमड़ने वाली जो भीड़, एक बहुत बड़ी भीड़ सुबह से लेकर रात तक इस रास्ते पर आया जाया करती थी। A variety of trades and occupations was represented all along its way. मतलब विभिन्न प्रकार के जो व्यवसाय थे, विभिन्न प्रकार के व्यवसाय का इस रास्ते पर, मतलब इस पूरी सड़क पर क्या है, प्रतिनिधित्व होता था। मतलब विभिन्न प्रकार के व्यवसाय जो है इस रास्ते पर किए जाते थे। इनमें क्या है, मेडिसिन सेलर्स। मेडिसिन सेलर्स मतलब ये जो आजकल ये मेडिकल स्टोर होते हैं, ये नहीं कहेंगे। जैसे वो देखा होगा कि सड़कों के किनारे या मेले में कहीं पर तंबू लगा के वो जो औषधि बेचते हैं, जड़ी बूटी वाले, तो वही कह सकते हैं मेडिसिन सेलर मतलब जड़ी बूटी वाले औषध विक्रेता। Sellers of stolen hardware and junk. Hardware and junk मतलब काठ कबाड़ के, चोरी हुई काठ कबाड़ के विक्रेता। मैजिशियन जादूगर, एंड एबव ऑल और इन सब से बढ़कर an auctioneer of cheap cloth. Auctioneer मतलब होता है नीलाम करता, चीप क्लॉथ मतलब सस्ते कपड़ों का विक्रेता या सस्ते कपड़ों का नीलाम करता। Who created enough din all day to attracted the whole town. यहाँ पर डिन का मतलब होता है शोर, जो पूरे कस्बे के लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए दिन भर शोर मचाता रहता था।
Next to him in vociferousness came a vendor to fry vendor of fried groundnut. मतलब उसके बाद शोर मचाने में जो दूसरा नंबर आता था वो भुनी हुई मूंगफलियों के विक्रेता का था। मतलब पहले तो कपड़ा विक्रेता सबसे ज़्यादा शोर मचाता था, उसके बाद एक मूंगफली विक्रेता था जो बहुत अधिक आवाज़ करता था। Who gave his ware a fancy name each day, जो अपने सामान का प्रतिदिन एक फैंसी नेम दे देता था, फैंसी नाम दे देता था। Calling it Bombay cream one day, तो किसी दिन वो अपनी मूंगफली को बॉम्बे की आइसक्रीम कहता। And on the next Delhi almond, और दूसरे दिन वो मूंगफली को दिल्ली का बादाम कहता। एंड ऑन द थर्ड, और तीसरे दिन राजास डेलिकेसी, और राजा की मिठाई कहता। And so on and so forth, और ऐसे ही दिन प्रतिदिन अपनी मूंगफलियों का नया नया नाम दिया करता था। And people flocked to him, और लोग उसकी तरफ जमा रहते थे, उसको घेरे रहते थे। A considerable portion of this crowd dallied before the astrologer too, मतलब इस भीड़ का जो एक बहुत बड़ा हिस्सा था वह ज्योतिषी के इर्द गिर्द विचरण करता रहता था। The astrologer transacted his business by the light of a flare which crackled and smoked up above the groundnut heap nearby. मतलब ये जो एस्ट्रोलॉजर था, ज्योतिषी था, वह अपना व्यवसाय पड़ोस में जो, अ, मूंगफली का ढेर लगा हुआ था, जो धुआं और चटक चटक की आवाज़ करके उसमें से जो ज्वालाएं निकलती थी, उसकी लाइट में वो अपने व्यवसाय को चलाता था। Half the enchantment of the place was due to the fact that it did not have the benefit of municipal lighting. तो इस स्थान का जो आधा आकर्षण था वह इस तथ्य से था कि इस स्थान को नगर पालिका के प्रकाश का बेनिफिट प्राप्त नहीं था, लाभ प्राप्त नहीं था। मतलब वहाँ पर नगर पालिका की कोई भी लाइट नहीं लगी हुई थी। This place was lit up by shop lights. यह स्थान जो प्रकाशमय रहता था वो दुकान की लाइट से रहता था, मतलब दुकान पे जो ला-, जो प्रकाश जलते रहते थे उनसे ये प्रकाशित होता था। One or two had hissing gas lights, तब एक या दो दुकानदारों के पास फुसकार भरकर जलने वाली गैस बत्तियां थीं। Some had naked flares stuck on poles, कुछ बांस पर खुली आग की लपटें जलाए हुए थे। Like the astrologer some were lit up by old cycle lamps, और कुछ की जो दुकानें थी वो पुराने साइकिल के लैंप से प्रकाशित थी। And one or two like the astrologer managed without lights of their own, और एक या दो दुकानदार जैसे कि ज्योतिषी वो बिना अपने किसी प्रकाश से ही मैनेज कर लेता था, मतलब वो दूसरों की लाइट से वो मैनेज करता था। It was a bewildering criss cross of light rays and moving shadows. अब क्या है कि उसके आगे एक, अ, लाइट जो वहाँ पर दुकान पे जल रही थी वो लाइट और चलते फिरती चलती फिरती जो छायाएं थी लोगों की शैडो थी वो क्रिस क्रॉस मतलब वहाँ पर एक दूसरे को काट रही थी।
This suited the astrologer very well, और यह जो था वो एस्ट्रोलॉजर को बहुत ही सूट करता था, उसके बहुत ही माफिक था। For the simple reason that he had not in the least intended to be an astrologer when he began life, क्योंकि इसका सीधा सा कारण ये था कि जब उसने अपने जीवन की शुरुआत की तो उसका कोई इरादा नहीं था कि वो ज्योतिषी बनेगा। And he knew no more of what was going to happen to himself next minute, और उसको ये भी नहीं पता था कि अगले क्षण अगले मिनट उसके साथ क्या होने जा रहा है। He was as much as stranger to the stars as were his innocent customers, मतलब वह नक्षत्रों से उतना ही अनजान था जितने कि उसके सीधे साधे भोले भाले कस्टमर थे। Yet he said thing which pleased and astonished everyone, फिर भी वह ऐसी बातें कह देता था जिससे प्रत्येक व्यक्ति आश्चर्यचकित हो जाता था और उससे खुश हो जाता था। मतलब यह है कि वो ज्योतिषी तो बन गया, लेकिन उसको नक्षत्रों के बारे में ज्ञान कुछ भी नहीं था, वो बिल्कुल अनजान था, उसको पता कुछ नहीं था, लेकिन उसका अभ्यास था, उसका अनुमान था, उसका निरीक्षण था कि कुछ ऐसी बातें कह जाता था कि लोग उससे प्रसन्न हो जाते थे। That was more a matter of study, practice and shrewd guess work, तो यह सब उसके निरीक्षण, अभ्यास, उसके चालाकी भरे अनुमान से था। All the same it was as much as honest man's labour as any other, फिर भी उसके परिश्रम में उतनी ही ईमानदारी थी जितनी कि एक ईमानदार व्यक्ति के परिश्रम में होती है। And he deserved the wages he carried home at the end of the day, और इस तरह से दिन के अंत में जो धन, जो रुपया वह अपने घर ले जाता था उसके वह योग्य था। He had left his village without any previous thought और प्लान, मतलब उसने बिना किसी पूर्व, पूर्व विचार, बिना किसी पूर्व योजना के अपने घर को छोड़ दिया था, अपने गांव को छोड़ दिया था। If he had continued there, यदि वहाँ पर रह रहा होता, he would carried on the work of his forefathers, forefather मतलब पूर्वज, वो अपने पूर्वजों के कार्य कर रहा होता। नेमली यानी कि टिलिंग द लैंड, खेतों को जोत रहा होता, लिविंग उसी गांव में रह रहा होता, मैरिंग वहीं शादी करता, and ripening in his cornfield, और अपने खेतों की कटाई करता, ऐसे कार्यों कर रहा होता। But that was not to be, लेकिन ऐसा होना नहीं था। He had to leave home without telling anyone, उसे बिना किसी को बताए हुए अपने घर को छोड़ना पड़ा। And he could not rest till he left it behind a couple of hundred miles. Couple मतलब जोड़ा होता है, तो कपल ऑफ हंड्रेड माइल्स मतलब 200 मील। तो जब तक वह 200 मील आगे निकल नहीं गया तब तक उसने आराम नहीं किया, मतलब उसने अपने गांव को 200 मील पीछे छोड़ दिया। To a villager it is a great deal, एक गांव वाले के लिए बहुत बड़ी दूरी है। As if an ocean flowed between, ऐसा कि मतलब दोनों दूरियों के बीच एक बहुत बड़ा सागर, बहुत बड़ा समुद्र फैला हुआ हो, इतनी दूरी कह सकते हैं गांव वालों के लिए। इस प्रकार से आज के लिए इतना ही और इसके आगे की स्टोरी हम अगले वीडियो में लाएंगे। डियर स्टूडेंट्स, इस स्टोरी को मैंने तीन पार्ट्स में बनाया है क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है तो बहुत बोरिंग होने लगता है, इसलिए इसको मैंने थ्री पार्ट्स में बनाया। इसका फर्स्ट पार्ट है, तो अगले टू पार्ट्स बहुत ही जल्दी रिलीज़ होंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स।